omshanti. 11 नवंबर के ईश्वर वरदान में सबका स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं, हर आत्मा के संबंध संपर्क में आते सबको दान देने वाले महादानी वरदानी भवा। विस्तार में चलें। सारे दिन में जो भी संबंध संपर्क में आए उसे कोई ना कोई शक्ति का, ज्ञान का, गुण का वरदान दो। शक्ति का मतलब कि कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी सिचुएशन हो, उसको कैसे सॉल्व करना है उसका आप उनको वरदान दो, मतलब कि उनको एग्जाम्पल दो खुद करके। ज्ञान का कोई भी चीज़ उनको डिफ़िकल्ट लग रही हो, विजडम की कमी हो, विवेक की कमी हो, आप ज्ञान के पॉइंट जो बाबा ने हमें सिखाए उनको आप उनको दे करके उनको गाइड करो। गुण का दान दो। अगर उनके अंदर बहुत ज़्यादा क्रोध या अहंकार या चिड़चिड़ापन या बदले लेने की भावना है तो आप उनको गुण का दान करो, जैसे कि सहनशीलता, रहम दिल। जैसे परमात्मा हमारे हैं मास्टर रहम दिल हैं, हमें बनना है मास्टर रहम दिल। परमात्मा हमारे रहम दिल के सागर हैं और मर्सी के सागर हम उनको कहते हैं, तो हमें भी उन गुणों को अपने जीवन में अपनाना है। आपके पास ज्ञान का भी खजाना है तो शक्तियों का और गुणों का भी खजाना है, तो कोई भी दिन बिना दान दिए खाली ना जाए। मतलब कि हमें पैचवर्क करते जाना है, मलम लगाते जाना है, जिसको उसको मिलते जाए उनको हमें हेल्प करती जानी है, खाली ना जाए, तब कहेंगे महादानी। दो दिन। दूसरा, दान शब्द का रूहानी अर्थ है सहयोग देना। तो अपनी श्रेष्ठ स्थिति के वायुमंडल द्वारा और अपनी वृत्ति के वाइब्रेशन द्वारा हर आत्मा को सहयोग दो, तब कहेंगे वरदानी। अगर आप मुंह से कुछ बोल नहीं सकते हो उनको, क्योंकि आप जानते हो कि अगर आप कुछ बोलोगे तो वो रिएक्ट करेंगे, आपको उल्टा सीधा बोलेंगे, तो हम उस समय अपने संकल्पों के द्वारा, शुभ भावनाओं के द्वारा, वृत्ति के द्वारा, एटीट्यूड के द्वारा वाइब्रेशंस फैला सकते हैं ताकि उनके अंदर परिवर्तन आता जाए, जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग है तरीका करने का। इसको सीखने के लिए brahmakumaris ईश्वर विश्वविद्यालय में जाएं आप और इसको सीखें, इस विद्या को। omshanti.